What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Stellar family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। तो ये जो वीडियो है ये हर एक एग्जाम के लिए आप लोगों को फायदा पहुंचाने वाली है, चाहे आप लोग इंडिया के अंदर किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो। यहाँ पर यूपीएससी या ईपीएफओ लिखा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि बस इन्हीं एग्जाम में फायदा पहुंचाएगी, आप लोगों को ये स्टेट के जितने भी एग्जाम होते हैं उनके अंदर फायदा पहुंचाएगी और किसी भी एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं ये एक अच्छा लेवल आप लोगों का तैयार कर देगी, ताकि आप लोग उस एग्जाम में जाकर कंफर्टेबल फील करो। बस आप लोग एक छोटा सा काम करना है, जैसे ही स्क्रीन पर आप लोगों को क्वेश्चन दिखेगा, मेरे आंसर बताने से पहले एक बार खुद से उसको अटेम्प्ट कर कर देखिए। इससे ये होगा अगर आप लोग उसको यहीं पर ही एक बार गलत कर लेंगे तो फिर एग्जाम में आप लोग उसको गलत नहीं करेंगे। सही होता है तो अच्छी बात है, गलत हो जाता है तो और भी अच्छी बात है। इसका मतलब ये होगा कि अब एग्जाम में आप लोग उसको याद रखोगे, क्योंकि गलती जो है नॉर्मली इंसान याद रख लेता है। तो इससे काफी अच्छा फायदा आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में वीडियो कंप्लीट होने के बाद में अपना स्कोर जरूर देखा कीजिए कि आप लोगों का स्कोर बढ़ रहा है या घट रहा है। अगर घट रहा है तो थोड़ा सा देखिए कहां पर कमी रह रही है, आप लोगों को उसके ऊपर किस तरीके से काम करना है, और बढ़ रहा है तो फिर अच्छी बात है और अच्छे से आप लोगों को फोकस देकर आगे बढ़ना है। और वीडियो सुनने के बाद में लगेगा कि पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो टेलीग्राम से जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, ये बात करें यहाँ पर कैरिकॉम कंट्रीज के बारे में। कैरिकॉम कंट्रीज कहां पर ये लोकेटेड है, अगर आप लोगों को इसके बारे में नहीं पता है तो इस क्वेश्चन के बाद में आप लोगों को पता चल जाएगा। पहले आप लोग अगर जिसको पता है वो क्वेश्चन का आंसर दीजिए। कैरिकॉम कंट्रीज में कौन कौन सी कंट्री आती है, ये है बेसिकली क्वेश्चन। पहले बोला गया यहाँ पर एंटीगुआ और इसी के साथ में बारबुडा, दूसरा बोला गया द बहामास, तीसरा बोला गया मालावाई, चौथा बोला गया कोस्ट डी आइवरी, चौथा पांचवा बोला गया सुरीनेम और छठा बोला गया यहाँ पर सेंट किट्स और नेविस। ठीक है, तो सही आंसर यहाँ पर क्या है? ए में बोला गया वन टू एंड थ्री, बी में बोला गया टू थ्री एंड फोर, सी में बोला गया वन टू एंड फाइव और डी में बोला गया थ्री फोर एंड फाइव। सही आंसर क्या आप लोग का? ए बी सी या फिर डी। तो आइए एक बार अंडरस्टैंड कर लेते हैं क्या होगा सही आंसर। तो सही आंसर यहाँ पर सी। देखिए जो यहाँ पर कैरिकॉम कंट्रीज है इनको ये शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है, बेसिकली इसकी फुल फॉर्म होती है Caribbean community and common market, जो कि बेसिकली डिफाइन की जाती है पर्टिकुलर ये 15 कंट्रीज होती हैं कैरेबियन नेशन है, एक तरीके से कंट्री क्या ये आइलैंड एरिया आप लोग बोल सकते हैं। तो ये जो आप लोग को नॉर्थ अमेरिका, जो आप लोग को नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के जो बीच में जो एरिया है, यहाँ पर जो आइलैंड है उनको यहाँ पर इस नाम से पुकारा जाता है। तो टोटल 15 आप लोगों को यहाँ पर ये छोटे छोटे नेशन आप लोगों को देखने को मिलेंगे और इसी के साथ में फाइव इनके एसोसिएटेड मेंबर हैं जो कि टोटल मिलाकर यहाँ पर नजर आते हैं आप लोगों को। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो कंट्री है आप लोग यहाँ पर देखते हैं, अगर अपनी कंट्री कंपेयर में आप लोग देखेंगे तो ये हो गई हमारी कंट्री, यहाँ से अगर आप लोग आएंगे तो ये पर्टिकुलर रीजन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इसके बारे में बात की जा रही है। तो यहाँ पर ये पंद्रह की पंद्रह तो आप लोगों को याद रखनी नहीं है। अगर आप लोग यहाँ पर आंसर देने का सबसे सही तरीका है कि आप लोग वो कंट्री छांटिए जो आप लोगों को लगता है कि इस पर्टिकुलर रीजन में नहीं होंगी, यानी कि अलग अलग रीजन में कौन सी कंट्री है, ठीक है। जैसे बात की जाए मालावी, तो ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में देखने को मिलेगा। कोस्ट आइवरी, ये भी आप लोग अफ्रीका कॉन्टिनेंट में देखने को मिलेगा। पर लेकिन जब आप लोग करते हैं इसके बारे में आप लोगों ने सुना है बहामास के बारे में, और इसी के साथ में एंटीगुआ बारबुडा, इसके बारे में भी कई बार आप लोग न्यूज में सुनते ही रहते हैं। तो ये बेसिकली रीजन अलग अलग आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, तो इस तरीके से भी आप लोग इनमें डिफरेंस क्रिएट कर सकते हैं। तो आंसर क्या हो गया इस बेस पे, यहाँ पर आंसर हो गया इसका वन टू और फाइव और सिक्स, तो वन टू फाइव एंड सिक्स, तो आंसर हो गया यहाँ पर सी। तो ऐसे आप लोग आंसर कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के बारे आप लोगों के सामने यहाँ पर बात करें समुद्र लक्षणम, तो ये एक नेवल एक्सरसाइज है, तो कौन कौन सी कंट्री के बीच में यहाँ पर ये एक्सरसाइज है। पहले बोला गया यहाँ पर इंडिया और श्रीलंका, दूसरा बोला गया इंडिया और थाईलैंड, तीसरा बोला गया मलेशिया और थाईलैंड, चौथा बोला गया है मलेशिया और इंडिया। तो सही आंसर क्या है, A B C F D. तो देखिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है, अगर आप लोगों के सामने कोई भी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है तो अगर वहां पर कोई एक्सरसाइज पूछी जा रही है तो ये मानकर चलिए कि नॉर्मली आप लोगों से इंडिया का नाम ही वहां पर पूछा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कोई ना कोई सा ऑप्शन ऐसा होगा जिसमें इंडिया का नाम जरूर होगा, तो इस तरीके से सी ऑप्शन तो आप लोग कट कर सकते हैं। तो आंसर क्या है सही, A B C F D, तो सही आंसर यहाँ पर डी, यानी कि ये इंडिया और मलेशिया के बीच में एक नेवल एक्सरसाइज है, जो कि बेसिकली आप लोग एरिया भी देख सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए बेसिकली यहाँ पर ये हो गया मलेशिया, दो पार्ट में बेसिकली यहाँ पर ये डिवाइड है, ये देख सकते हैं, और ये नेवल एक्सरसाइज है। तो सबसे पहले आप लोगों को पूछा जाएगा किस किस कंट्री के बीच में, तो इंडिया और यहाँ पर ये मलेशिया के बीच में कैसी एक्सरसाइज है, आर्मी एयरफोर्स या फिर नेवी, तो ये एक नेवी की एक्सरसाइज है यहाँ पर, ठीक है। तो ये आप लोगों के सामने मैप भी हो गया, और ये एक तरीके की बायलैटरल एक्सरसाइज आप लोगों को देखने को मिलेगी इंडिया और मलेशिया के बीच में, ठीक है। यो ये रेसिट ये बेसिकली अभी जो एक्सरसाइज है यहाँ पर ये साउथ ईस्ट एशिया और वेस्टर्न पैसिफिक रीजन में यहाँ पर दोनों के द्वारा यहाँ पर मिलकर इस एक्सरसाइज को एंजॉय किया गया है, तो इसलिए ये काफी न्यूज में थी रिसेंटली अभी। तो आंसर डी हो गया। आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक तरीके से अवेयरनेस का भी क्वेश्चन है, आप लोग इसको वैसे भी याद रख सकते हैं, एग्जाम में भी क्वेश्चन बन जाता है। बात की जा रही है सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर के बारे में। ये जो सिस्टम है यहाँ पर ये प्रोजेक्ट अंडर है डीओटी के अंडर, यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन। दूसरा बोला गया यहाँ पर ये एड्रेस करता है सिक्योरिटी थेफ्ट, कोई चोरी होती है, कंसर्न इंक्लूडिंग जो रीप्रोग्राम किया जाता है मोबाइल हैंडसेट को, तो उसके बारे में बात करता है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है? ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया बोथ वन एंड टू है, डी में बोला गया none of the above. Incorrect पूछा गया, ये जरूर ध्यान देना है आप लोगों अगर किसी क्वेश्चन में पूछा जाता है तो। क्या है यहाँ पर answer, A B C F D. तो जो आंसर है यहाँ पर सही वो है डी, यानी कि दोनों आंसर यहाँ पर करेक्ट है, कोई सी भी इनकरेक्ट नहीं है। जी हाँ, central equipment identity number basically वो नंबर होता है जब कुछ हैंडसेट जिनको ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है, ठीक है, कोई चोरी हो गया हैंडसेट तो उस तरीके से जिसको ब्लैक लिस्ट किया जाता है तो वो यहाँ पर ये इस कैटेगरी में आता है, जो कि डीओटी का एक प्रोजेक्ट है, यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, और डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ये मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंडर में आता है, तो ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
तो यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर ये होता है कि उसके बारे में पता लगाया जाए इसकी हाँ ये ऐसा मोबाइल कोई चोरी हो गया है और कैसे यहाँ पर उसको एक ब्लैक लिस्ट में उसको डाला जाए और फिर उसके थ्रू कोई कॉल वगैरह न कर सके। तो ये फोकस रहता है कि ताकि उसको वहीं पर ही रोका जा सके और कोई आगे चलकर प्रॉब्लम न देखने को मिले। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है एक सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर काउंट कर आप लोग चलते हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहा है जलदूत एग्जीबिशन के बारे में। तो इससे रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये बोला गया है। बोला गया है ये एक ट्रेवलिंग एग्जीबिशन है, ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है रीजनल और रीजनल आउटरीच ब्यूरो पुणे के द्वारा। दूसरा बोला गया है ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा मिलकर। इसके साथ में ये बोला जा रहा है कि ट्रेवलिंग एग्जीबिशन है ऑन जल शक्ति अभियान। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है? ए में बोला गया ओनली वन, बी में बोला गया वन एंड टू, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी बोला गया ऑल ऑफ the दो। सही आंसर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर यहाँ पर इसका ये है सी, यानी कि फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट सही है। ये एक ट्रेवलिंग एग्जीबिशन है जो कि एक तरीके से एक तरीके से अवेयरनेस फैलाता है वाटर कंजर्वेशन के बारे में। तो यहाँ पर जो जल शक्ति अभियान हमारी कंट्री में चल रहा है तो उसी के चलते यहाँ पर यह भी एक इंपैक्ट डालने वाला है कि कैसे हम लोग जो वाटर है उसको हम लोग सिक्योर कर सकते हैं ताकि पानी बर्बाद नहीं किया जाए और पानी को सेव कर सकें, और किस तरीके से पानी को इनके वाटर हार्वेस्टिंग हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि हमारी कंट्री में टारगेट भी है 2024 तक का ऑल ओवर कंट्री में जो रूरल हाउस होल्ड है वहां पर ये वाटर सप्लाई प्रोवाइड कराने का, और आज के डेट में लगभग ये अट्ठारह परसेंट है, तो इसके चलते हंड्रेड परसेंट तक लेकर जाना है 2024 तक, तो ये भी यहां पर एक टारगेट है। तो उसी के चलते यहां पर ये Pune base regional outreach bureau, ये इसी के साथ में यहां पर इंफॉर्मेशन, ये यहाँ पर इसी इसी के साथ में यहाँ पर आईबी मिनिस्ट्री और महाराष्ट्र गवर्नमेंट मिलकर यहाँ पर ये बेसिकली एक एग्जीबिशन देखने को मिल रहा है जो कि कैसे पानी को हम लोग कंजर्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसके बारे में आइडिया रखिएगा। आंसर हो गया यहाँ पर बी, सी। आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करें मुक्ति वाहिनी के बारे में, ये रिलेटेड टू किस कंट्री है? ए में बोला गया बांग्लादेश, बी में इंडिया, सी में भूटान और डी में श्रीलंका। A B C F D सही आंसर क्या है? तो सही आंसर यहाँ पर इसका ए, ये है बांग्लादेश। 1971 की वॉर में इंडिया के द्वारा बांग्लादेश की हेल्प की गई पाकिस्तान से अलग होने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान के द्वारा काफी ज्यादा बर्बरतापूर्ण यहाँ पर इनके ऊपर एक तरीके से सप्रेस करने की कोशिश की गई और बहुत सारे लोगों की जान दी गई। तो उस टाइम पर जो मुक्ति वाहिनी है ये ये यहाँ पर इनकी फोर्स थी जो लोकल लोगों की फोर्स बोल सकते हैं, कुछ आर्मी ऑफिसर थे जो इंडिया के द्वारा ट्रेन किए गए ताकि पाकिस्तानी आर्मी के साथ में लड़ सकें। तो उस टाइम पर जो इनके लीडर थे वो थे मुजीबुर रहमान। तो मुजीबुर रहमान की जो बर्थ एनिवर्सरी है तो उसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो इसी के चलते क्या क्या चीजें हैं यहाँ पर तो आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर यह है कि हंड्रेड ईयर जो यहाँ पर बंगा बंधु यानी कि फाउंडर ऑफ the Bangladesh के नाम से भी जाना जाता है, तो 2020 में एक तो यहाँ पर ये सेलिब्रेट करना है और 2021 में यहाँ पर जैसे कि आप लोग जानते हैं 1971 में ये वॉर हुई थी और 2021 में यहाँ पर इसको पूरे 50 साल पूरे हो जाएंगे। तो उसके चलते इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू भी यहाँ पर किया जाएगा। तो किस तरीके से यहाँ पर वाटर में सिक्योरिटी भी हम लोग रख सकते हैं, तो इंडिया के जो नेवल चीफ है अभी यहाँ पर वो भी यहाँ पर बांग्लादेश की विजिट पर गए थे। तो ये सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए इंडिया और बांग्लादेश कैसे मिलकर काम कर सकते हैं नेवल सिक्योरिटी इन सब एरिया में, तो ये बातें बेसिकली यहाँ पर की जा रही है। तो यहाँ पर ये मुक्ति वाहिनी उस टाइम पर फॉर्म की गई थी, इसीलिए ये न्यूज में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें यहाँ पर, यह है नार्विक। तो नार्विक के बारे में बात की जा रही है कि ये है क्या और कौन सी स्टेटमेंट इससे रिलेटेड करेक्ट है। बोला जा रहा है export credit guarantee corporation of India, कि यहाँ पर इसके द्वारा नार्विक स्कीम स्टार्ट की गई है। दूसरा बोला गया ये बूस्ट करेगा इन्वेस्टमेंट इन इंपोर्ट सेक्टर, और तीसरा बोला गया यहाँ पर it will make Indian export competitive. तो सही आंसर यहाँ पर क्या है, ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया वन एंड थ्री, सी में बोला गया टू एंड थ्री, डी में बोला गया none of the above, A B C F D. तो जो सही आंसर यहाँ पर इसका ये है बी, यानी कि फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट सही है, क्योंकि यहाँ पर जो बात की जा रही है ये एक्सपोर्ट सेक्टर की बात की जा रही है, ना कि इंपोर्ट की। दूसरा क्या है, एक तरीके का यहाँ पर इंश्योरेंस स्कीम आप काइंड ऑफ आप लोग बोल सकते हैं, एक तरीके से सपोर्ट प्रोवाइड कराने वाला सेक्टर है कि एक्सपोर्ट को कैसे बढ़ाया जा सकता है, यानी कि यहाँ पर एक्सपोर्ट कोई कोई कर रहा है उसके लिए थोड़ी बहुत हेल्प चाहिए तो यहाँ पर ये उसको प्रोवाइड करा देगा। एक तरीके से कहीं ना कहीं अच्छे एक्सपोर्ट की बात आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं इसके चलते। तो ये स्कीम जो है यहाँ पर export credit guarantee corporation of India के द्वारा यहाँ पर ये इंट्रोड्यूस की गई है। बाकी अगर इसके बारे में बात की जाए यहाँ पर export credit guarantee corporation of India के बारे में, तो ये 1957 में इसका गठन किया गया था। एक इंश्योरेंस कंपनी है, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। और ये इसके बारे में हल्का सा आइडिया रख सकते हैं, ये इंश्योरेंस प्रोवाइड कराने का काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हुतई कम्युनिटी जो एक ग्रुप है अभी रिसेंटली काफी न्यूज में है, तो ये किस कंट्री से रिलेटेड है, यमन, सीरिया, इराक या फिर सऊदी अरेबिया। तो A B C F D आप लोगों को सही आंसर बताना है। तो सही आंसर जो है यहाँ पर ये है इसका ए, यानी कि यमन। तो यहाँ पर ये रिसेंटली अभी काफी न्यूज में था। रीजन क्या है, रीजन यहाँ पर यह है सऊदी अरेबिया के द्वारा यमन के ऊपर वॉर की गई है और यहाँ पर ये हुतई कम्युनिटी जो है वो उसका अपोज कर रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये पर्टिकुलर एरिया जो है वो हुतई कम्युनिटी के द्वारा हथियार लिया गया गवर्नमेंट को हटाकर। तो सऊदी अरेबिया चाहता है कि यहाँ पर कोई ऐसा एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप न हो जो कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर रीजन में इसकी सिक्योरिटी को खतरा पहुंचाए। और हुतई कम्युनिटी को सपोर्ट कर रहा है ईरान, और ईरान एक शिया कंट्री है, सऊदी अरेबिया एक सुन्नी कंट्री है, तो उसको लेकर भी दोनों के बीच में रस्साकसी रहती है। तो इसी के चलते यहाँ पर ये हुतई कम्युनिटी काफी न्यूज में है। तो जैसे हुतई कम्युनिटी हो गई है, इसके अलावा कोई और दूसरी कम्युनिटी होगी, ये जो भी कम्युनिटी है अगर आप लोगों से कोई क्वेश्चन पूछे तो इनके बारे में आप लोग आइडिया जरूर रखिएगा। तो आंसर यहाँ पर ये हो गया। और हाँ, यही वही कम्युनिटी है जिसके द्वारा अभी क्लेम किया गया सऊदी अरेबिया में जो बम्बार्डमेंट की गई है ऑयल फील्ड पर, तो वो भी इसी के द्वारा क्लेम किया गया इस कम्युनिटी के द्वारा, तो इसलिए भी ये न्यूज में है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहा है पुल्लीकलई आर्ट के बारे में। तो पुल्लीकलई आर्ट यहाँ पर किस पर्टिकुलर एरिया में यहाँ पर ये परफॉर्म किया जाता है, ठीक है, तो ये आप लोगों को बताना है। बोला जा रहा है उड़ीसा में, दूसरा केरला में, तीसरा कर्नाटका में और चौथा तमिलनाडु में। तो सही आंसर क्या है? तो जो सही आंसर यहाँ पर ये इसका बी, ये केरला के अंदर परफॉर्म किया जाता है। इसको पुल्लीकलाई आर्ट को यहाँ पर टाइगर डांस के नाम से भी जाना जाता है। रीजन क्या है? रीजन यहाँ पर यह है कि इस तरीके से ये यहाँ पर टाइगर के जो एक तरीके से आकार के जैसे यहाँ पर ये स्किन जैसी पहनी जाती है और जो कि पूरी बॉडी को यहाँ पर उसी के शेप में ढालने की कोशिश की जाती है। और इसी के साथ में यहाँ पर ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये सारे यहाँ पर बजाए जाते हैं और इसी के रिदम में फिर डांस किया जाता है। तो ये ओनम जो फेस्टिवल है उसके उपलक्ष्य में यहाँ पर डांस देखने को मिलता है, ठीक है। तो ओनम का जो फोर्थ डे होता है, तो एक तो पहले ये क्वेश्चन बन गया किस एरिया में सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये केरला में सेलिब्रेट किया जाता है। किस नाम से और जाना जाता है? टाइगर डांस के नाम से जाना जाता है। किस फेस्टिवल के उपलक्ष्य में सेलिब्रेट किया जाता है? ओनम के उपलक्ष्य में यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है। ये यहाँ पर इस तरीके की जो आप लोगों को यहाँ पर ट्रेडिशन जो ड्रेस पहनी हुई है, तो ये भी इसके बारे में याद रखिएगा।
बॉडी को पेंट भी किया गया है और जो रिदम होती है ये सारे इंस्ट्रूमेंट की, जैसे इनको थकली, उद्दुकु और इसी के साथ में चेंद्रा बोला गया। तो ये जो इंस्ट्रूमेंट है इनके नाम है, ये जब बजाए जाते हैं तो फिर इसके साथ में यहाँ पर डांस किया जाता है। तो ये सारी बातें आप लोगों को हल्का हल्का सा आइडियाज के बारे में होना चाहिए। यूपीएससी 2015 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात की जा रही है बुद्धिस्ट जो बुद्धा की है लाइफ के बारे में, तो बोला जा रहा है कि कौन सा एरिया ऐसा था जो यहाँ पर एसोसिएटेड था बुद्धा की लाइफ से। बोला गया अवंती, दूसरा गंधारा, तीसरा बोला गया कोसला और चौथा बोला गया मगधा। ठीक है, तो कोसल बोल सकते हैं आप लोग इसको। तो क्या स्टेटमेंट यहाँ पर सही है? ए में बोला जा रहा है वन टू एंड थ्री, बी में बोला जा रहा है टू एंड थ्री, सी में बोला जा रहा है one three and four, D में बोला जा रहा है थ्री एंड फोर। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर है यहाँ पर ये है इसका डी, यानी कि ये दो जो है ये कोसला और इसी के साथ में कोसल बोल सकते हैं या फिर मगध या फिर मगधा बोल सकते हैं आप लोग। तो ये दो ऐसे एरिया थे जो कि यहाँ पर बुद्धा जी की लाइफ से कनेक्टेड थे। सबसे बेस्ट जो बात है बुद्धा की, जो बुद्धिज्म आप लोगों को देखने को मिलता है उस रिलीजन की ये बात है कि यहाँ पर किसी के साथ में कोई भेदभाव नहीं किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर सीधा सीधा फंडा यह है कि अपनी जिंदगी को अपने हिसाब से एंजॉय करो, कोई आप लोग की लाइफ में ज्यादा इंटरफेयर नहीं करेगा। इसीलिए कहीं पर अगर लड़ाई भी होती है तो लोग कहते हैं कि बुद्धा का पाथ ले लो, यानी कि मिड पाथ ले लो, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये शब्द मैंने भी कई बार यूज किया अपनी वीडियोस में, आप लोगों ने सुना होगा। तो आंसर यहां पर डी हो गया। आसान सा क्वेश्चन यूपीएससी 2015 में क्वेश्चन पूछा गया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा स्टेब्लिश किया गया नीति आयोग, तो नीति आयोग के द्वारा किसको रिप्लेस किया गया है? पहला बोला गया ह्यूमन राइट कमीशन को, दूसरा फाइनेंस कमीशन को, तीसरा लॉ कमीशन को, चौथा प्लानिंग कमीशन को। सही आंसर यहां पर क्या है? A B C F D. तो सब आप लोग जानते हैं इसके बारे में, तो आंसर यहां पर इसका डी हो गया। थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जान लेते हैं। नीति आयोग जो यहाँ पर पिक्चर में आया, ये आया फर्स्ट जनवरी टू में। तो ये जो बेसिक फंडा यहाँ पर इसका देखने को मिला, इसको बोला गया कि ये बॉटम अप अप्रोच लेकर चलेगा, यानी कि ग्राउंड लेवल पर जो प्लान बनाए जाते हैं वो प्लान आकर बताएंगे और फिर ये उन प्लान को इंप्लीमेंट करेगा। तो इस तरीके से लेकर चलेगा, यानी कि एक प्लान ऊपर से बनाया और नीचे सबके ऊपर इंप्लीमेंट कर दिया, यानी कि एक शूज सबके फिट नहीं करने की बात की गई, यानी कि सब अपने अपने पैर का साइज बनाओ और अपने जूते अपने आप बनवाओ। ऐसा नहीं है कि ऊपर से सबको एक ही साइज के जूते दे दिए जाएंगे और उसको फिट करो, यानी कि अलग अलग एरिया में अलग अलग प्रॉब्लम होती है, उस प्रॉब्लम के बेस पर आप लोग इसका सोल्यूशन निकालो। चेयरपर्सन कौन होते हैं यहाँ पर? चेयरपर्सन चेयरपर्सन होते हैं यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर, जो कि मोदी जी आज के में। वाइस चेयरपर्सन कौन है यहाँ पर? राजीव कुमार है यहाँ पर। और सीईओ कौन है यहाँ पर? यह है अमिताभ कांत। तो 2015 में प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस कर टॉप डाउन अप्रोच इंप्लीमेंट करने के लिए यहाँ पर ये पिक्चर में आए। ठीक है, तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं, जो कि काफी इंपॉर्टेंट आज के में हमारी कंट्री में ये ग्रुप माना जा रहा है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि होगा द हिंदू न्यूज़पेपर का। इस लेक्चर की पीडीएफ अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, सारी चीजें इकट्ठा आप लोग यहाँ पर एक जगह मिल जाती हैं। इसी के साथ में अगर आप लोगों को नोटिफिकेशन नहीं मिलता तो भी आप लोग मेरे साथ में यहाँ पर कनेक्ट रह सकते हैं। बाकी इसके अलावा फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी कनेक्ट रह सकते हैं, सारे लिंक वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। तो मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। तब तक के लिए जय हिंद।